Hello everyone and welcome back to my channel My Classroom. और यहाँ हम पढ़ रहे हैं क्लास सिक्स की Sparrow बुक और हमारा लेसन है A Midsummer's Night Dream. A Midsummer's Night Dream, ये है हमारा part two. तो इसके इस ये जैसे मैंने बोला ये एक प्ले है और इस प्ले को अच्छे से समझने के लिए प्लीज़ इसका पहले पार्ट के चारों वीडियो और एक सेकंड पार्ट है इसका भी फर्स्ट वीडियो आप क्लास सिक्स की इंग्लिश की प्लेलिस्ट में जाकर अच्छे से उसको समझ लीजिए, तभी ये प्ले आगे से समझ में आएगा, नहीं तो बहुत मुश्किल है समझ में आना। तो चलिए हम शुरू करते हैं। Had he first seen Hermia when he awoke, the blunder Puck committed would have been would have been of no consequences. तो हैड ही फर्स्ट सीन, अब जैसे ही पक ने लाइजेंडर की आंखों में वो पर्पल फ्लावर का जूस डाल दिया था, तो had he first seen Hermia, अब जैसे ही लाइजेंडर अगर अपनी आंखें खोलता, खोलकर अगर उसे हर्मिया दिखाई देती, फर्स्ट सीन मतलब पहले हर्मिया दिखाई देती, सो when he अवोक मतलब जैसे ही वो जागा था, द ब्लंडर, ब्लंडर यानी वो जो पूरा ब्लंडर पक ने किया था, committed would have been of no consequences, मतलब जो पक ने किया उसका कुछ भी फ़ायदा नहीं होता। For he could not love that faithful lady too well, और वो उसको बहुत अच्छे से प्यार भी नहीं कर पाता। But for poor Lysander to be forced by a fairy love charm to forget his own true Hermia. But क्या हुआ कि जैसे ही, क्योंकि पक ने उसकी आंखों में वो जूस डाल दिया था, पुअर लाइजेंडर, अब जो वो बेचारा बेचारा लाइजेंडर आप यहाँ बोल सकते हैं, उसको अपनी ट्रू हर्मिया यानी हर्मिया को भूल जाना था, क्योंकि उसकी जो आंखों में जो जूस था उसका उसने उस पर पूरा जादू कर दिया था। And to run after another lady and leave Hermia asleep quite alone in a wood at midnight was a sad chance indeed. अब वो क्योंकि हर्मिया को पूरी तरह भूल चुका था, किसकी वजह से, उस जूस की वजह से। And to run after another lady, और उसे वो दूसरी लेडी के पीछे वो चला गया था। एंड लीव हर्मिया स्लीप, और हर्मिया को उसने सोते हुए भी छोड़ दिया। कहाँ पर? Quite alone in a wood at midnight, और आधी रात को उस जंगल में उसने उसे सोते हुए अकेला छोड़ दिया और दूसरी लेडी के पीछे चला गया। Was a sad chance indeed, ये सच में ही मतलब बहुत ही दुख की बात है। This thus this misfortune happen, अब ये दुर्घटना तो हो गई थी, मिसफॉर्चून मतलब कोई बुरी घटना। Helena as has as has been before related endeavoured to keep pace with Demetrius When when with Demetrius. अब Helena as has been related, Helena जैसे हमने पहले ही इसके बारे में पता है हेलेना के बारे में कि endeavour to keep pace with Demetrius, कि उसने बहुत कोशिश की कि वो डेमिट्रस के साथ रहे या डेमिट्रस उसको अपना ले। When he ran away so rudely from her, और जब उसके बहुत ही रूड होकर वो उससे दूर चला गया था। But she could not continue this unequal race long, और जबकि वो उस रेस को मतलब उसको पाने की दोबारा से कोशिश करती रही जो पॉसिबल नहीं हो सका। Man being always better runners in a long race than ladies, तो कहा जाता है कि अगर आदमी जो मैन होते हैं वो बेटर रनर होते हैं एक लंबी रेस में लेडीज़ से। मतलब अगर कोई आदमी किसी लेडी को, यहाँ इसका कॉन्टेक्स्ट में ये है कि अगर आदमी किसी लेडी को मतलब छोड़ देते हैं, उसको धोखा देते हैं, तो उनके पीछे जाना उस लेडी के लिए, अगर वो जाते भी है तो बहुत मुश्किल होता है उसको वापस लाना। Helena soon lost sight of Demetrius, Helena जल्दी ही डेमिट्रस को भूल गई थी। And as she was wandering, wandering मतलब घूमना है, और जैसे वो यहाँ वहाँ घूम रही थी उस time, about dejected and forlorn, dejected मतलब बहुत दुखी थी और नेग्लेक्ट भी हो रही थी। कौन उसको नेग्लेक्ट कर रहा था? Demetrius. She arrived at the place where Lysander was sleeping, तो वो वहाँ उस जगह पर आ गई जहाँ पर लाइजेंडर सोया हुआ था। आहा सेड she, उसने बोला अरे वाह, this is Lysander lying on the ground. तो उसने देखा ये तो लाइजेंडर है जो ज़मीन पर लेटा हुआ है। Is he dead और असलीप? अब उसने सोचा कि क्या ये मर गया है या सोया हुआ है। Then gently touching him he she said, उसने उसको बहुत धीरे से टच किया और बोली, good sir if you are alive awake, ये अगर आप जीवित हो तो प्लीज़ जाग जाओ। Upon this Lysander open his eyes, और जैसे ही उसने कहा लाइजेंडर ने अपनी आंखें खोली। And the love charm beginning to work, और जैसे ही उसने आंखें खोली तो उसकी आंखों में जो जूस डला हुआ था उसने अपना काम करना शुरू कर दिया, यानी उस पर वो जादू हो गया कि वो जिसको भी पहले आंखें खुलती, जिस जो भी उसके सामने होगा उसको उसी चीज़ से या आदमी से या औरत से प्यार हो जाएगा। Immediately addressed her in terms of extravagant love and admiration, तो जैसे ही उसका जादू काम करना शुरू किया उसने इमीडिएटली उसको एड्रेस किया इन टर्म्स ऑफ, मतलब उसको बहुत ज़्यादा प्यार और उसकी प्रशंसा करने लगे, यानी उसकी अच्छाई के बारे में बताने लगा। Now telling her she as much excelled Hermia in beauty as a dove does a raven. अब लेजेंडर यहाँ हर जो हेलेना है उसको क्या कहता है कि वो इतनी सुंदर है, एक्स्ट्रावेगेंट यानी बहुत ही ज़्यादा वो उसके बारे में मतलब उससे प्यार से बातें करने लगा और कहने लगा कि वो एक्सेल्ड हर्मिया मतलब वो हर्मिया से सुंदरता में बहुत ज़्यादा सुंदर है। As a dove like a does a raven, तो वो इतनी सुंदर है कि उसको ऐसे लगा जैसे डव यानी जो सफ़ेद डव यानी सफ़ेद जो कबूतर होता है, डज अ रेवन और रेवन यानी क्रो। तो मतलब उसने ये तुलना कर दी कि हर्मिया जो हर्निया हर्मिया है वो रेवन जैसी है और जो हेलेना है वो डव जैसी है। And that he would run through fire for her sweet sake, और वो उसके लिए कुछ भी करेगा। And many more such lover like speeches, और इसी तरह की उससे बहुत सारी, यानी जैसे प्रेमी आपस में बात करते हैं, उसकी प्रशंसा करना, उसके बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें बोलना, और ऐसी ही वो सब बातें बोल रहा था लाइजेंडर किसके लिए नाउ, हेलेना के लिए। Helena knowing Lysander was a friend Hermia's lover, Helena जानती थी कि जो लाइजेंडर है ये उसकी फ्रेंड हर्मिया का प्रेमी है। And that he was solemnly engaged to marry her, और वो उससे शादी करना भी चाहता था। Was in the utmost rage, अब उसको ये सब बातें अपने बारे में, जब लाइजेंडर उसके बारे में ऐसी बातें बोल रहा था कि तुम बहुत सुंदर हो, हर्मिया से भी सुंदर हो और मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करूँगा, उसको बहुत ही ज़्यादा अटमोस्ट रेज, बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। When she heard herself addressed in this manner, और जब ऐसे आप बातें उसने लाइजेंडर के मुंह से अपने लिए सुनी, for she thought as well as she might, अब उसने सोचा that Lysander was making a jest of her, उसे लगा कि लाइजेंडर शायद उसका मजाक बना रहा है। ओह सेड she, तो बहुत दुखी हुई होकर उसने कहा, why was I born to be mocked and scorned by everyone, कि मैं क्यों पैदा हुई सबका मजाक, जो सब मेरा मजाक बना सके, मैं क्यों ऐसी पैदा हुई, और बहुत दुखी हुई। Is it not enough, is it not enough young man, तो उसने यंग मैन से कहा कि क्या ये काफ़ी नहीं है कि सब मेरा मजाक बनाते हैं, मतलब डोमेट्रियस ने एक तरह से मुझे छोड़ दिया और अब तुम भी मेरे साथ ऐसी बातें कर रहे हो, मतलब तुम भी मेरी फ्रेंड को धोखा दे रहे हो, तो एक तरह से मेरा मजाक बना रहे हो। That I can never get a sweet look और a kind word from Demetrius, कि क्या ऐसा, कि क्या कभी डेमिट्रस से मुझे अपने लिए एक, मतलब वो मेरी तरफ देखेगा और मेरे से प्यार से बातें करेगा। But you sir must pretend in this disdainful manner to court me. तो उसने कहा और आप भी मुझसे मतलब, मतलब अब तुम मेरी तरफ खींच रहे हो, मुझसे प्यार की बातें कर रहे हो, तो तुम भी मतलब किसी को धोखा दे रहे हो। I thought Lysander you were a lord of more true gentleness. उसने कहा लाइजेंडर मैं ऐसा सोचती थी, मुझे ऐसा लगता था कि तुम ट्रू जेंट, तुम एक बहुत ही अच्छे आदमी हो। Saying these words in great anger, और जैसे ही उसने बहुत ही गुस्से में उससे ये सब कहा, she ran away, और वो वहाँ से चली गई। And Lysander followed her quite forgetful of his own Hermia who was fast asleep. और लाइजेंडर भी उसके पीछे गया, फॉलोड यानी उसका पीछे करने क, आ, उसके पीछे पीछे चला गया, क्वाइट फॉरगेटफुल, और हर्मिया को बिल्कुल ही भूल चुका था, हु वॉज स्टिल अस्लीप, जो अभी तक सो रही थी। यानी लाइजेंडर ये बिल्कुल भूल गया कि हर्मिया कौन है और वो जो अभी सो रही है, और ये सब भूल कर वो हेलेना के पीछे पीछे चला गया उसको मनाने के लिए।
I hope कि ये सेकंड पार्ट आपको समझ में आया होगा, और अगर समझ में आता है, अच्छे से समझ में आता है, अच्छा लगता है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए जल्दी से जल्दी मैं ये बुक ख़त्म कर सकूँ। और अगर नहीं समझ में आता है तो कोई बात नहीं, प्लीज़ छोड़ दीजिए। ओके, एंड तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। Take care and bye bye.